Hello everyone, welcome to Splendid Moms. कैसे हैं आप सब? English में जो 26 लेटर्स होते हैं उसको हम डिवाइड करके सीखते हैं कि पांच वावल्स हैं और बाकी जो 21 लेटर्स है वो कॉन्सोनेंट्स है, यानी A E I O U vowels हैं, बाकी लेटर्स बचे हुए जो हैं उनको कॉन्सोनेंट्स हम कहते हैं। बट English में देर आर रफली अराउंड 20 वावल साउंड्स, यानी वावल्स पांच है A E I O U, but vowel sounds जो है वो पांच से ज्यादा है। सो, ये जो रफली 20 वावल साउंड्स हैं उसमें इनिशियली सबसे पहले बच्चों को हम शॉर्ट साउंड सिखाते हैं A E I O U vowel के, यानी ए को ए पढ़ना, जो फोनिक बेस बच्चे सीखते हैं वो शॉर्ट साउंड ऑफ वावल होता है। ए को ए पढ़ना, ई को ए पढ़ना, आई को ई पढ़ना, ओ को ओ पढ़ना और यू को अ पढ़ना, ये होते हैं शॉर्ट साउंड्स ऑफ वावल्स, यानी ये शॉर्ट साउंड्स है। क एट कैट, इस तरह से। प एट पेट, स इट सिट, फ ऑ ट पॉट, म अ ड मड। तो ये शॉर्ट साउंड्स है वावल्स की जो बच्चे CVC वर्ड्स में पढ़ते हैं। इसी तरह से वावल की लॉन्ग साउंड भी होती है। लेटर को एज इट इज पढ़ने को लॉन्ग साउंड कहा जाता है, यानी ए को अगर आप ए पढ़ोगे तो it will be long vowel. E को ई पढ़ना, आई को आई पढ़ना, ओ को ओ पढ़ना, यू को यू पढ़ना लॉन्ग कहलाता है, यानी long sound of the vowel कहलाता है। जैसे कि इस वर्ड में ए को हम ए पढ़ेंगे, cake, A sound, cake. These, E sound, these, E, these. Time, I, if you can hear I, I को हम आई पढ़ रहे हैं, टाइम, आइम, राइट, टाइम। ख, ओन, ओ साउंड, हम ओ को ओ नहीं पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं ओ को ओ, को, कोन। यू को यू पढ़ना, क्यूब, इस तरह से। सो लेटर को एज इट इज पढ़ना लॉन्ग साउंड कहलाता है, यानी वावल की शॉर्ट साउंड होती है एंड लॉन्ग साउंड भी होती है। देन यू हैव diphthongs. कुछ इंपॉर्टेंट diphthongs मैंने यहाँ पे नोट डाउन की है। diphthongs जैसे कि ऑय, like in oil, O I L, oil, oil, oy जैसे कि बॉय, आउ जैसे कि काउ, आउ जैसे कि आउट, इस तरह से और कुछ diphthongs होते हैं। तो बेसिकली रफली 20 वावल साउंड्स होते हैं English में, जिसमें बच्चों को सबसे पहले शॉर्ट साउंड सिखाया जाता है जब वो phonics सीखते हैं लेटर्स की। ए को एह पढ़ना, एह, ई, ओ, अ, इस तरह से पढ़ना। देन बच्चों को मैजिक ई वर्ड्स की तरह उस टॉपिक के साथ बच्चों को लॉन्ग वावल साउंड्स, ए को ए पढ़ना, ई को ई पढ़ना, इस तरह से सिखाते हैं। Long sound is nothing but letter name itself. Then few diphthongs, important diphthongs बच्चे को इंट्रोड्यूस करते हैं किंडरगार्टन में। So basically these are all vowel sounds in English और ये सब चीजें बच्चे किंडरगार्टन में सीखते हैं। लॉन्ग साउंड्स को जस्ट इंट्रोड्यूस किया जाता है इस तरह से, बट लॉन्ग साउंड्स को सीखने के लिए अलग-अलग स्पेलिंग पैटर्न्स होते हैं, यानी कुछ स्पेशल स्पेलिंग पैटर्न्स होते हैं जिसमें आप, अ, समझ सकते हैं कि ए को ए पढ़ना है, ई को ई पढ़ना है। इसके बारे में डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि लॉन्ग वावल साउंड्स क्या है और उनकी स्पेलिंग पैटर्न क्या है। सो, ये था आज का video about vowel sounds in English. I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा। वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.